रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। दोस्तों, हम कई सारे देवी देवताओं की पूजा पाठ करते हैं, लेकिन इन सभी देवताओं में भगवान शिव की लीला अपरंपार है। जी हाँ, भगवान शिव अनाद हैं, उनका ना ही कोई आरंभ है और ना ही कोई अंत। शिव स्वयंभू हैं, उनका ना ही कोई जन्म हुआ है और ना ही इनकी मृत्यु संभव है। वह सृष्टि के विनाशक भी हैं और वह बाबा महादेव भी हैं। वह रुद्र भी हैं और शांत चेहरे वाले भोलेनाथ भी हैं। भगवान शिव के क्रोध की ज्वाला से कोई भी बच नहीं सकता, तो इन्हें प्रसन्न करना भी अन्य देवी देवताओं से बेहद आसान है। जी हाँ, भगवान bholenath ने समय समय पर अपने विभिन्न रूपों के दर्शन दिए हैं। शिव के भक्तों को न ही मृत्यु का भय रहता है, न रोग का और न शोक का। बता दें कि शिव तत्व उनके मन को भक्ति और शक्ति का सामर्थ्य देता है और शक्ति का सामर्थ्य देता है। शिव तत्व का ध्यान महामृत्युंजय मंत्र के जरिए किया जाता है। इस मंत्र के जाप से भगवान शिव की कृपा मिलती है। शास्त्रों में इस मंत्र को कई कष्टों का निवारक बताया गया है। दोस्तों, बता दें कि यह मंत्र है ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् ओम। दोस्तों, शिव का वाहन वृषभ यानी कि बैल है। वह हमेशा भगवान शिव के साथ रहता है। वृषभ धर्म का प्रतीक है। महादेव इस चार पैर वाले जानवर की सवारी करते हैं, जो बताता है कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष उनकी कृपा से ही मिलते हैं। इस तरह शिव स्वरूप हमें बताता है कि उनका रूप विराट और अनंत है, महिमा परंपार है, उनमें ही सारी सृष्टि समाई हुई है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि भगवान शिव की कृपा जिस भी व्यक्ति पर हो जाती है, उसकी तो मानो किस्मत रातों रात चमक जाती है और उसके जीवन के सभी कष्ट और समस्या दूर हो जाती हैं। इसी संदर्भ में हम आपको आज बताने वाले हैं कि काफ़ी समय बाद आज रात एक विशेष महासंयोग बन रहा है, जिसके प्रभाव से कुछ राशि वालों की किस्मत अब पूरी तरह से चमकने वाली है। आज हम आपको बताने वाले हैं उन राशियों के नाम जिनको भगवान शिव जी खुद माला माल करने वाले हैं। तो आइए अब जानते हैं कि आखिर ये राशियां कौन सी हैं। तो आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को बिल्कुल भी आप मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, सबसे पहली राशि है वृषभ राशि। जी हाँ, बता दें कि इस महाशुभ अवसर पर भगवान शंकर जी की कृपा वृषभ राशि वालों के ऊपर बहुत सारी खुशियाँ और धन की बारिश करने वाली है। जो व्यक्ति व्यवसाय से संबंध रखता है उनके लिए बहुत ही उत्तम समय है, क्योंकि उनका व्यवसाय का विस्तार होगा और कई प्रकार के नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। जो व्यक्ति नौकरी करती हैं उनके पद में उन्नति प्राप्त होगी। जीवन साथी के साथ आप अब बहुत अच्छा समय बिताएंगे। यदि आपके कार्य क्षेत्र की बात की जाए तो इस समय आप अपने कार्य क्षेत्र में भी कड़ी मेहनत करेंगे और आपको आपकी मेहनत के अनुसार फल की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगली राशि है मेष राशि। बता दें कि मेष राशि के लोगों के ऊपर भगवान शंकर जी की अपार कृपा रहने वाली है, जिससे यह अपने जीवन में कई प्रकार के अचानक धन को प्राप्त करेंगे और इनके सारे रुके हुए कार्य पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं। इस समय आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी और आप अपने व्यापार में भी अच्छा नाम कमाएंगे। इन पर विशेष रूप से भगवान bholenath की विशेष कृपा दृष्टि बनी रहेगी। यही कारण है कि इनके जीवन में चल रही सभी परेशानियां अब दूर होंगी। दोस्तों, अगली राशि है तुला राशि। बता दें कि इस दौरान परिवार में कोई नए मेहमान का आगमन हो सकता है। महादेव की कृपा से आने वाले समय में आपको नौकरी मिल सकती है। जीवन के हर क्षेत्र में सफलता हासिल करते हुए आप आगे बढ़ेंगे। bholenath की कृपा से इन लोगों को व्यापार में बड़ा धन लाभ हो सकता है। इनके घर परिवार में कोई धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन होने की संभावना नज़र आ रही है। परिवार में किसी नए मेहमान का आगमन हो सकता है। आने वाले समय में इन लोगों को धन कमाने के नए साधन भी मिल जाएंगे। जीवन के हर क्षेत्र में आप सफलता हासिल करते हुए तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। इन लोगों का रुका हुआ कार्य पूरा होने वाला है। जीवन साथी के साथ संबंधों में आपकी मधुरता आएगी। सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में इनका आकर्षण बढ़ सकता है। आने वाले समय में इन लोगों को अपने हर कार्य में सफलता मिलेगी। आपको शिक्षा के क्षेत्र में कोई बड़ी सफलता मिल सकती है। दोस्तों, अगली राशि है मिथुन राशि। बता दें कि मिथुन राशि वाले लोगों को महादेव की विशेष कृपा की प्राप्ति होगी। जीवन साथी आपका भरपूर सहयोग देगा। कोई प्रिय व्यक्ति आपको इस दौरान उपहार दे सकता है। सारे कार्य आपके मन मुताबिक पूरे होंगे। सभी परेशानियों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आप कोर्ट कचहरी के मामलों में सफलता हासिल करेंगे।
दोस्तों, अगली राशि है सिंह राशि। बता दें कि सिंह राशि वाले लोग किस्मत के धनी होते हैं और साथ ही साथ इन पर सदैव भोलेनाथ की कृपा रहती ही है। इनकी सभी परेशानियां अब आसानी से दूर हो सकती हैं। सभी प्रकार के कष्ट और संकट भी आपके दूर हो जाएंगे। जीवन में केवल खुशियों का आगमन होगा और सफलता आपके कदम चूमेगी। दोस्तों, अगली राशि है कन्या राशि। बता दें कि कन्या राशि वाले लोगों पर महादेव की कृपा से अब इनका अच्छा समय शुरू होने वाला है। परेशानियां आपसे कोसों दूर रहेंगी। जीवन साथी से रिश्ता अच्छा रहने वाला है। बहुत दिनों पहले की गई मेहनत अब सफल साबित होगी। घर का वातावरण मधुर रहेगा, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। व्यापार और धंधे में आपकी बरकत होगी। शत्रु आपसे परास्त हो जाएंगे। दोस्तों, अगली राशि है कुंभ राशि। बता दें कि आपका इस समय खोया हुआ सच्चा प्यार मिलेगा। आपका रुका हुआ पैसा वापस मिलने जा रहा है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपको जीवन के हर मोड़ पर सफलता मिलेगी। आपका खोया हुआ प्यार, सच्चा प्यार आपको वापस मिलने वाला है। भगवान भोलेनाथ की कृपा दृष्टि आपके ऊपर लगातार बनी रहेगी। माता पिता का सपोर्ट सबसे ज़्यादा मिलेगा। व्यापार करने वाले लोगों को व्यापार में बड़ा धन लाभ हो सकता है। जिनकी शादी नहीं हो रही है, उनके लिए कोई नया रिश्ता आ सकता है। आप अपनी वाणी से लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर सकती हैं। अचानक आपको विदेश यात्रा करनी पड़ सकती है। आपको अपने कार्यस्थल में सहयोगियों का पूरा साथ मिलेगा। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से हर हर महादेव ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।